दुखिया मजूर की मेहनत पर कब तलक मलाई उड़ती रहे। दुखिया मजूर की मेहनत
कि गुणगान गलत गाई ई हमरे बस के नाही, गुणगान गलत गाई ई हमरे बस के नाही, जाहिल के सिर झुकाई ई हमरे बस के नाही, होए भले गरीबी में और गील आटा, मुल कलम बेच डाई ई हमरे बस के नाही। तो ये उन्हीं का मुक्तक है और उन्हीं के शब्दों में मैंने बताया और अक्षरशः इसका पालन उन्होंने जीवन भर किया भी कि अपनी कलम को, अपने साहित्य को सुरक्षित रखा, किसी भी प्रकार से लालच के बस में या चाटुकारिता में कभी भी साहित्य पर आंच नहीं आने दिया। अपनी कलम को एकदम मजबूती के साथ पिताजी ने पकड़ रखा था, भले क्यों ना ही चाहे जितनी गरीबी उनको झेलनी पड़ी हो। इन्होंने एक ऐसी कविता लिखा कि जो दीनहीन दुखियों के हित में कविता गई है कि दुखिया मजूर की रोटी पर कब तलक मलाई उड़त रहे, इनकी झोपड़ीन पर कब तक महलन के सहनाई बजत रहे।
दुखिया मजूर की मेहनत पर कब तलक मलाई उड़ती रहे।
पिताजी हमरे 20-22 साल की अवस्था से कविता लिखब शुरू करें और बयासी तिरासी उम्र पहुँचत पहुँचत ख़त्म हो गए। लेकिन हम यह समझे थे कि जीवन के जो सबसे ज़्यादा समय है वो केवल एक विषय पे लिखे हैं, शोषित, दलित, गरीब, मजदूर।
पहले ये राजनीतिक व्यक्ति थे, सोशलिस्ट पार्टी के नेता थे और सोशलिस्ट पार्टी में जब ये भाषण दिया करते थे तो बीच-बीच में स्वरचित कविताएं ये पढ़ते थे और बाद में जब डॉक्टर लोहिया का सानिध्य इनको मिलना बंद हो गया तो ये पूर्णतः साहित्य में आ गए और फिर साहित्य की सेवा करने लगे।
जौन पार्टी के चुनाव निशान रहन है वो पे गीत नहीं लिखत रहे, समाजवाद के सिद्धांत पे गीत लिखत रहे। इतने रहन है कि जब ये क्रोधी हो के कबो लिखें तो यह इतना लिखें कि कब जगब्या भारत के गरीब, कब इंकलाब ले अउब्या तू, कब खड़े खड़े झोपड़ी पर से महलन में आग लगौब्या तू।
जो भी अवधी भाषा के जितने लोकगीत की ध्वनियाँ हैं, शायद कोई ध्वनि इनसे बची हो, चाहे कहरवा हो, चाहे बिरहा हो और कजरी हो, सोहर हो।
इनके सबसे प्रचलित जो रचना है, जो दूर दूर तक जो रचना से जाना गए, वो रचना Kathri.
Kathri तोहार गुनु जाने जे करे गुजारा Kathri में लोटई लड़का सयान सारा।
परिवार बेचारा
इतनी अनमोल यह Kathri ना मोल बिकानू हटिया मा, मोल तोहका देखे घरे घरे सब जने बिछाए खटिया मा। हमरे पुरखे तोहरे बल पे गांधी गौतम भगवान भय, अम्बिया औलिया अपनायन मन, मन रमा रहा खूब गुदरी मा। अम्बिया औलिया का भी नाम आया है, राम का भी नाम आया है, कृष्ण का नाम आया है और गांधी जी का नाम आया है। समता समाज की सेवा में आपन जीवन तू दान देहु, बैठायु बगल गरीबन का तनको तू ना अपमान क्यों।
लोकतंत्र के यह बगिया मा जब जब लाग टिकोरा, केहू न पाइस चटनी भर का, केहू तूरिस भरी झोरा। तो ई जोन परंपरा रही है, सामाजिक जागरूकता, सामाजिक चेतना, यसे और गंभीरता रही जौन कविता में, वसे संबंध रहा है Jumai Khan Azad के।
हम समझते हैं कि अवधी का जो सामान्य और उसको बिलो नॉर्मल कह लें, अति सामान्य जो जनजीवन था, उससे उनका लगाव जुड़ाव था।
असल में आज़ाद जी ना गांव से जुड़े हुए व्यक्ति थे और जो गांव की बोली बानी है उसमें लिखते भी थे और उसी में रचे बसे थे। जैसे गांव का जो आदमी जिस तरह से रहता है, जिस तरह की उसकी समस्याएं हैं, जिस तरह से उसका अपना रहन सहन है, जिस तरह से उसका खान पान है और जिस तरह से अपनी गरीबी से और अपने बच्चों की समस्याओं से, पढ़ाई लिखाई से जैसे जूझता था ना, आज़ाद जी ने इसको लिखने के लिए कोई कल्पना नहीं की है। जो भी उनके साहित्य में आया है आज़ाद जी का भोगा हुआ सत्य है। उन्होंने कभी उसको भोगा था, उसी को उन्होंने कागज़ पे केवल उतारा है।
पूंजीपति मनावे भैया होली और दिवाली, उनके भरा गोदाम मन के हिया गगरिया खाली। जब तक हुआ अमीरी वाला पर्वत कटी न भैया, तब तक हिया गरीबी वाला गढ़ा पटी न भैया। तो ये प्रगतिशील चेतना है जौन Jumai Khan Azad खिया दिखात है, वर्गीय चेतना है जौन Jumai Khan Azad खिया दिखात है, और ये चेतना आई है सामाजिक आंदोलन से।
हमरे खुनवा से रंगी बा तोर बहू के चुनरी, हमरे खुनवा से रंगी बा तोर बहू के चुनरी, या उनकी एक बहुत अच्छी रचना आई कि बड़ी बड़ी कोठिया सजाया पूंजीपतिया, दुखिया को रोटियां चुराए चुराए, अपनी महलिया में कहाँ उजियरिया, झोपड़ी में अगिया लगाए लगाए। तो ऐसी रचना अगर कोई लिख रहा है तो कल्पना करके नहीं लिख रहा है, वो वास्तव में भोगा हुआ सत्य है उसका। उन्होंने लिखा, सम-, समाधान भी खोजा। एक जगह लिखा कि बिना काटे भिटवा गढ़ैया न पटी हैं, बिना भीटा काटे हुए गढ़ई कभी भी पट नहीं सकती, भीटा काटना पड़ेगा। और ऐसी बात केवल आज़ाद जी कह सकते थे कि भीटा, भीटा काटा जाए।
Jumai Khan Azad के कविता में प्रतिरोध बहुत सहज रूप से है। जब वो क-, उनका कविता जब स्त्री का दर्द महसूस करत है, तब वो पुरुष के खिलाफ प्रतिरोध करत है, मर्दन के खिलाफ प्रतिरोध करत है, उनके अत्याचार के खिलाफ प्रतिरोध करत है। वही कविता जब गरीब के दर्द का महसूस करत है, तब वो कविता अमीरन के खिलाफ प्रतिरोध करत है। और जब वो कविता शोषितन के दर्द महसूस करत है तो शोषकन के खिलाफ प्रतिरोध करत है। यवन सबसे बड़ी बात है कि जौन शक्ति शोषण के पीछे है वका Jumai Khan Azad बहुत अच्छी तरीके से पहचानत थी। यही लिए उनके प्रतिरोध में जौन वर्ग शत्रु है वह का एकदम साफ पहचान कीन गए है।
और उनके जो गीत थे उस ज़माने के, जैसे जो घर गृहस्थी के काम थे, जैसे धान लग रहा है तो धान लग, लगाते समय कौन सा गीत औरतें गाती हैं, तो वहाँ भी उन्होंने क्रांति और देश प्रेम पिरोया है उन गीतों में भी। या लगवाही का गीत, भुरहरी का गीत, या कोई चक्की चला रहा है, गेहूं पीस रहा है तो उस समय का गीत, जितने भी गीत आप उनकी रचनाओं में पढ़ेंगे वो सारे गीतों में वो शोषण झलकता हुआ दिखेगा आपको पर्दे के पीछे से।
आपके कविता आपके कविता तो हमेशा दीन दुखियन पे और गरीबों गरीबन पे।
पूंजी पे जो कुछ लोगों का अधिकार हो गया है, खेत और ज़मीन पर कुछ लोगों का अधिकार हो गया है, इसको लेकर के एक आक्रोश उनके मन में था और यह आक्रोश उनकी सभी रचनाओं में लगातार दिखाई दे रहा था और इसी को लगातार लिख रहे थे, लगभग अस्सी तक लिख रहे थे।
भारतीय भाव से आरती साज के ने लीडरन के जन्मदिन मनावत रहब, तेल चाही खरीदी बलैके से हम मूल प्रगति पथ पर दीना जरावत रहब।
हाँ, एक चीज़ और है कि आज़ाद जी कुछ बहुत अच्छे व्यंग लिखे जो बहुत कम वो सुनाते थे, लेकिन हम लोग जब बैठते थे उनके बीच तो उसको सुनना चाह रहे थे और व्यंगों में भी अपनी एक मर्यादा थी और बहुत वाहवाही और तालियां मिली। जैसे उनका अपना एक व्यंग था कि एक गांधी जी की स्थिति जो आज देश में है उसको लेकर के उन्होंने एक व्यंग लिखा था कि मुसाफिर एक अनजाना नगर बस से उतरता है, मुसाफिर एक अनजाना नगर बस से उतरता है, कहाँ है बंधु मैं खाना बगल वाले से कहता है, बताया एक नेता ने उठाकर हाथ आए भाई, ये गांधी मार्ग मैखाने से होकर ही गुजरता है।
एक बार वो एक कविता करने गए तो लोगों ने गो कहा कि गो, आज़ाद जी आपके गांव का नाम क्यों लिपनी पोतनी Gobari पड़ी है। उनको बहुत बड़ी ठेस लगी और ठेस लगने के उपरांत उन्होंने जब मंच पर गए और बैठे तो उन्होंने कहा कि हमारे भाई साहब ने कहा कि Gobari लिपनी पोतनी नाम कैसे पड़ गया। तो उन्होंने बताया कि जब लाग नवाबी रहु कबहूँ तलवारी पे ताव बुझावन का, एक गैया लेहे निर्दैया चला ओका मौत के घाट उतारन का, भाई गाय बड़ी हमारी नगरी भगवान के दूध चढ़ावन को, तब नाम पड़ा Gobari जनमानस बीच पुकारन को।
एक Pratapgarh में एक बहुत धनाढ्य व्यक्ति थे, पंडित जी थे, उनके पास पेट्रोल पंप थी और उन्होंने एक कवि सम्मेलन का आयोजन किया अपने घर पे। कवि सम्मेलन या कवि गोष्ठी आप जान लीजिए, उनके घर के आंगन में ही थी। उनकी मम्मी भी उस कवि सम्मेलन में थी। आज़ाद जी को बुलाया गया था वहाँ कविता सुनाने के लिए, पढ़ने के लिए, और लोग पढ़े कविता। जब आज़ाद जी की बारी आई तो पंडित जी के पास पेट्रोल पंप थी। अब आज़ाद जी को आज़ाद कौन बनाया, इसी उदाहरण से समझ में आ जाएगा। आज़ाद जी ने वहाँ एक चार लाइन की कविता पढ़ी कि माथे पे तिलक चंदन रोली भी लगाए हो, भगवत भजन की खातिर आसन भी सजाए हो, एक बात पूछता हूँ सच में बताना भगवान, मिट्टी का तेल डीजल में कितना मिलाए हो। तो ऐसी बात जो है किसी के घर में जाकर के, उसके आंगन में जाकर के केवल आज़ाद जी कर सकते हैं, दूसरा कोई नहीं कर सकता।
कि उदयराज के महतारी कहीं है उदयराज अब आज से सब कुछ कराया, लेकिन ये का कहा थे कभी गोष्ठी जिन कराया। कहीं काहे कम्मा, कहें कि ये बतावा तोहरे सब आयन तोहरे निया खाएन पेन तोहरे बुराई के और सब चला जाता हाँ, चोर बनाए जाता हाँ। कहीं अरे हमका ना बनवत हाँ, ये, ये एक व्यवस्था की बात करता हाँ कि ऐसे ऐसे देश में होता है।
हाँ, जैसे छुआछूत पे उनकी रचना थी उस जमाने में, जहाँ खड़े होते थे कभी-कभी तो स्थिति बनती थी कि कवि सम्मेलनों के आयोजन ऐसे लोग करते थे जहाँ इस तरह की रचनाओं को लोग सुनना नहीं चाहते थे, और आज़ाद जी की जब बारी आती थी तो वहाँ वो उस रचना को पढ़ना चाहते थे। जैसे छुए पाई न बसनवा कौन मनई, आ, आ, इस तरह की रचना जब कोई आदमी पढ़ेगा कि वह कुकुरवा बस नौरे पे जोट करहिया चाटे, मुला कबो जो हमसे छुई जाए कुल परिवारवा डांटे।
आई न बसनवा कवन मनई, चाहे कुकरा बसनौरे पर जोत कटोरिया चाटे, चाहे कुकरा बसनौरे पर जोत कटोरिया चाटे, मोला कबो जो हमसे छुई गया कुल परवरवा डांटे, फाटे छतिया मोर लाला नवा कवन मनई, छुआई पाई न बसनवा कवन मनई।
हम न हिंदू वही ना मुसलमान आही, जात मनई के आटे पहरुआ आही। तो जो वो कहत रहे हैं वह जियत रहे।
अयोध्या का मंदिर वाला विवाद जब अपने चरम पे था तो आज़ाद जी केवल साहस कर सकते थे। उन्होंने एक रचना लिखी कि राम रहीम तुही हो भैया मंदिर मस्जिद माटी के, राम रहीम तुही हो भैया मंदिर मस्जिद माटी के। और उसी रचना में उनकी पंक्ति थी कि एक हवा पानी कुल देखा एक रोशनी आई हो, एक तरह से मनई जन्मे एक तरह मर जाई हो, हर सीसी माँ लाल रंगबा अंतर केवल डाटी के, हर सीसी माँ लाल रंगबा अंतर केवल डाटी के, राम रहीम तुही हो भैया मंदिर मस्जिद माटी के। और उसी, उसी रचना में था कि पंडित के घर होए निकासन अब्दुल ठो-, छोड़ें गोला, पंडित के घर होए निकासन अब्दुल छोड़ें गोला, मुल्ला जी महलूस सुने तो सिन्नी बाटें भोला, कहाँ रहा परहेज बतावा गुड़ चेनगा और लाटी के, राम रहीम तुही हो भैया मंदिर मस्जिद माटी के।
Jumai Khan Azad के यहाँ जोन, अ, सेकुलरिज्म है, जोन एक मजहबी सौहार्द है, बेहतर है वका कहा जाए कि कंपोजिट कल्चर, साझी संस्कृति है, तो वो सांस्कृतिक रूप से ज़्यादा, अ, प्रतिबद्ध कविता है, ना कि धार्मिक वके, अ, धार्मिक जड़ता के वो खिलाफ बाटे। जैसे अगर वह केवट पे कविता लिखत थी या फिर राम पर या फिर कृष्ण पर वह कविता लिखत थी, तो उनके कविता लिखे के कोशिश ही हुआ है कि सांस्कृतिक रूप से इन व्यक्तियन का, इन चरित्रन का रखा जाए और जाति और धर्म के जौन विभाजन है वो पीछे छूट जाए।
नल नील के पाथर सागर माँ तरनी की तरह लहराई रहे और खुद डारे तो बूढ़ गई ककरी भगवान खड़े पहताई रहे। तब बोल पड़े हनुमान लला भगवान के ई समझाई रहे, यह हाथ से जे छूट जाई प्रभु तो बूढ़े न का उतिराई रहे।
अबे भाई भतीज अहाँ हमरे, चाहे जौने घरे रुक जाई प्रभु, एक रोटी में लाला न पाला परी, चाहे जीवन भर टिक जाई प्रभु। जब बोलब बोल हिनौतन के, तब प्रीति न का पक जाई प्रभु। हम माई बाप के ई परिपाटी रही, ऊपरा उठ के झुक जाई प्रभु। माने बांस का पेड़ जो इतना ऊंचा उठता है फिर भी झुका हुआ होता है।
Jumai Khan Azad अवध के गंगा जमुनी तहजीब के प्रगतिशील क्रांतिकारी धारा के कवि हैं।
उनकी रचनाओं में पूरी पूरी आग थी, लोगों के अंदर छुपी हुई जो भावनाएं थी वो पूरी पूरी आज़ाद जी की रचनाओं से निकल रही थी।
हमेशा प्रयास किया कि जो समाज की बुराइयां हैं वो साहित्य के माध्यम से दूर हो जाएं।
कि जितने तिकड़म चलते हैं देश में पाठ्यक्रम में शामिल होने के लिए, आज़ाद जी इन तिकड़मों से दूर थे।
जो पहले से प्रतिष्ठित थे वही रह गए पाठ्यक्रम में और नए को लाने और भरने की कोई कोशिश हुई नहीं।
जितने बड़े वो साहित्यकार थे उसका अभी तक वास्तव मूल्यांकन नहीं हुआ है।
Jumai Khan Azad के कविता का अकादमिक महत्व जस मिले चाहत रहा वस नहीं मिला।
यहाँ कहीं ना कहीं नाइंसाफ़ी हुई है Jumai Khan Azad के साथ।
कि मोरी फुलवारिया फुलान बा केसरिया, कि रही रही गम कैसे वनवाना। बूढ़ा बिन महुआ गदेलवा टिकोरा, आ कतो चरवा हवा चना के लावई होरा। कतहूँ तो बाजे यार हरिया कछमिया, तो कतो बजे गोरी के कंगनवाना। मोरी फुलवारिया फुलान बा केसरिया, कि रही रही गन कैसे वनवाना। ताल मतलाई बल बोले बनमा मुरैला, ताल मतलाई बोले बनमा मुरैला। आ कतो पूरवा हिया खींची रहे बैला, केहू बोले लौकी केहू बोवै करैला। आ कतहूँ मेलवा मा बिछाई झर बैला, अंगूरी पकड़ी के ठुनुक रहे लड़िका की माई ले हमहूँ बजनवाना। मोरी फुलवारिया फुलान बकस कि रही रही गम कैसे वनवाना।